डॉक्ट्रिन ऑफ इसेंशियलिटीज क्या होता है? तो ये जो है सेवन जज बेंच जो है ये बनी थी 1954 में सुप्रीम कोर्ट की, और ये शिशिर मठ केस था 1954 का। यहाँ पे कहा गया था कि court, uh, then took the responsibility of determining the essential practice of religion upon itself. तो रिलीजन से रिलेटेड जो ये इसेंशियल प्रैक्टिसेस हैं उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो कोर्ट खुद जो है तय करेगा। इसको डॉक्ट्रिन ऑफ इसेंशियलिटी हम जो है कहते हैं। जोतेदार जो है एक क्लास ऑफ रिच पीजेंट्स होते हैं जो कि मोस्ट पावरफुल, अ, थे नॉर्थ बंगाल में, और जिनको जो है डिफरेंट एरियाज में अलग-अलग नाम से जाना जाता है, जैसे हौलदार्स, अ, गंटीदार्स, बर्गरदार्स और मंडल्स। तो मुझे ये बताइए कि जोतेदार कहाँ रहते थे और जमींदार कहाँ रहते थे? क्या जमींदार अर्बन एरियाज में रहते थे या फिर जोतेदार अर्बन एरियाज में रहते थे, या दोनों जो है, अ, रूरल एरियाज में रहते थे? मिनेर्वा मिल केस जो 1980 में आया था, इसमें क्या सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है ये बेडरॉक है of the balance between fundamental right and DPSP. तो यहाँ पे जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी के बैलेंस्ड वे को ही जो है ये दिखाता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। दूसरी चीज़ है कि जब रिलीजियस माइनॉरिटीज जो है आइडेंटिफाइज होती हैं नेशनल बेसिस पे और लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी जो है स्टेट बेसिस पे इनको आइडेंटिफाई किया जाता है। इसको जो है ध्यान रखेंगे कि जो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ है वो नेशनल बेसिस पे हम उनको आइडेंटिफाई करते हैं और लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ को हम आइडेंटिफाई करते हैं स्टेट बेसिस पे। ससपद जो है शशिपद बनर्जी के बारे में ध्यान रखेंगे कि इन्होंने सेटअप किया था वर्किंग मैन क्लब 1870s में, और मंथली जर्नल इन्होंने लेकर आया था जिसका नाम था भा-, अ, भारत श्रमजीवी, इंडियन लेबर। और इनका प्राइमरी जो आइडिया था वो यही था कि ये एजुकेट करें वर्कर्स को। एक चीज और मैं बताना चाहूँगा, एनएचआरसी जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, इसके खुद के स्टाफ जो है ये इन्वेस्टिगेटिंग स्टाफ्स होते हैं। यदि किसी के ह्यूमन राइट्स वायलेशन होते हैं ना तो उसको director general of police head करते हैं और वो जो है इन कंप्लेंट में इन्वेस्टिगेशन करते हैं। इसका जो है ध्यान रखेंगे आप। कॉन्स्टिट्यूशन में यदि देखें तो यदि एग्जीक्यूशन जो होता है लॉज का ना, यदि कॉन्करेंट लिस्ट पे कोई लॉ बना हुआ है तो उसका एग्जीक्यूशन का काम जो है स्टेट गवर्नमेंट ही करती है, भले उस पर कानून जो है यूनियन ने बनाया हो, लेकिन इसका एग्जीक्यूशन जो है स्टेट गवर्नमेंट ही करती है। इसके बारे में ध्यान रखेंगे। एक और चीज़ जो है आप ध्यान रखेंगे कि इंदिरा गांधी कैनाल जो थी ना, इंदिरा गांधी कैनाल, उसने जो रायकाज वहाँ की कम्युनिटी है और कैमल्स, आ, कैमल्स का जो मूवमेंट है ना, ऊँटों का मूवमेंट को कम कर दिया था, जिससे आ, इनके इन्वायरमेंट इनके जो है एक हैबिटेट पे जो है खतरा हमने पहुंचाया था, इनकी मूवमेंट पे जो है खतरा पहुंचाया था, तो आ, ये कैमल्स के लिए ठीक नहीं था। रायकाज जो कम्युनिटी होती है जो इनको इधर उधर जो है लेकर जाते हैं, तो इसको जो है ध्यान रखेंगे आप। अच्छा, एक टर्म जो है आप ध्यान रखेंगे, मारिया। मारिया जो खोंड रिबेलियन ह्यूमन सेक्रीफाइसेस करते थे ना, ये जो पकड़कर इनको बलि दे देते थे, तो उसी को मारिया इसको कहते थे, जो ये लोकल थे इसको। तो ये मारिया वर्ड को जो है ध्यान रखेंगे। खोंड ट्राइब जो उड़ीसा में हमें देखने को मिलती है, आ, वो ह्यूमन सेक्रीफाइसेस जो करते थे, आ, उस चीज को जो है यहाँ मारिया कहा जाता था। ये टर्म मारिया जो है आप याद रखेंगे। तो खोंड रिबेलियन जो है का एक कारण था कि मारिया जो है उस प्रैक्टिसेस को बंद किया गया था जिसमें लोग ह्यूमन सेक्रीफाइसेस करते थे। जो कार्ड टोकनाइजेशन हो रहा था उससे रिलेटेड कुछ हम चीजों को देखते हैं। तो क्या टोकनाइजेशन जो कार्ड का है वो मैंडेटरी है? तो नहीं, ये मैंडेटरी नहीं है हमारे लिए। Tokenization of card is required for offline purchase also. तो ऑफलाइन परचेज के लिए भी टोकनाइजेशन की जरूरत पड़ेगी? नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं है। One token for all online merchants, क्या एक ही टोकन जो है सभी ऑनलाइन मर्चेंट्स के लिए वो जनरेट करेगा? नहीं, ऐसा नहीं है, वो अलग-अलग टोकन्स जो है जनरेट होंगे। कस्टमर्स रिक्वेस्ट करेंगे for tokenization of any type of number of card. तो कस्टमर्स जो है ये रिक्वेस्ट करेंगे टोकनाइजेशन के लिए एनी टाइप ऑफ और जो है नंबर ऑफ कार्ड्स को, तो ये सही है। Customers have the option to register de register their card for a particular use case. तो ये जो है किसी भी चीज के लिए डी रजिस्टर या फिर जो है कार्ड को रजिस्टर कर सकते, कस्टमर्स के पास ऑप्शन होंगे, जैसे QR code based app payment के लिए, इन सारी चीजों के लिए जो है ये रजिस्टर या डी रजिस्टर कर सकते हैं। Card user can refuse tokenization of a particular card, तो ये जो है रिफ्यूज भी कर सकते हैं, तो इसको भी जो है ध्यान रखना है। कार्ड यूजर जो है रिफ्यूज कर सकते हैं कि टोकनाइजेशन नहीं होगा उनके कार्ड का। Customers have the option to set and modify per transaction and daily transaction limit for tokenization card transaction. तो ये कार्ड ट्रांजैक्शन से कितना जो है uh, ये मॉडिफाई कर सकते हैं अपने डेली ट्रांजैक्शन लिमिट को। और customers can request for tokenization of card on any number of devices, जितने नंबर ऑफ डिवाइसेस पे चाहे उतने पे जो है ये tokenization any number of devices पे जो है ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं टोकनाइजेशन के लिए। तो ये सारी चीजें हैं जो कि हमें कार्ड टोकनाइजेशन के बारे में ध्यान रखनी चाहिए। परसुएशन इंस्ट्रूमेंट के बारे में ध्यान रखिएगा, क्योंकि इनको जो है जब हम इस पे स्ट्रक करते हैं किसी चीज से तो ये जो है साउंड प्रोड्यूस करते हैं, और ये जो है ताल या फिर बीट जो है प्रोड्यूस करने के लिए इसका हम प्रयोग करते हैं। ये सभी म्यूजिकल नोट्स को प्रोड्यूस नहीं करते हैं। और कुछ जो है परसुएशन इंस्ट्रूमेंट में हम देखें तो जैसे जो है ये आप देख सकते हैं कि ड्रम्स वगैरह जो आते हैं इसमें, आ, उन्हें हम परसुएशन इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। तो इनको जो है हम पीट कर बजाते हैं, स्ट्रक करके किसी चीज से मारते हैं तो ये बजते हैं, तो इसको ध्यान रखिएगा परसुएशन इंस्ट्रूमेंट।
हिस्ट्री के कुछ चीज़ें जो है यदि हम देखें तो जैसे एंग्लो फ्रेंच वार के बारे में हम देख लेते हैं तो ये लगभग 1740 से जो है सत्रह तक जो है ये वॉर चला था। 1740 से 1748 तक पहला फ्रेंच वॉर हम देखते हैं, जिसमें जो है हम देखते हैं कि ये एक्जिला चैपल की जो है ट्रीटी होती है, साइन होती है, और बैटल ऑफ थॉमेस जो है इसमें आ, होती है, जिसमें फ्रेंच और अवरुद्दीन के बीच में जो है बैटल होती है। सेकेंड वाली जो है 1749 से 1754 तक होती है, और ये जो है अवरुद्दीन को जो है ये किल करते हैं, तो इससे ये वॉर शुरू हो जाती है। बैटल ऑफ अंबर जो है ये 1749 में इससे इसी जो है सेकंड बैटल में होती है, और थर्ड वाले में 1758 से 1763 तक ये चलती है। और ऑस्ट्रिया जो है ये रिकवर करना था सेल्सिया को, तो सिलेसिया को, तो ये जो रिकवर करने चाहते थे इससे जो है ये वॉर शुरू हुआ था। और सेवन ईयर वॉर इसी में जो है हम देखते हैं कि 1758 से 1763 तक चलती है, जिसमें जो सेवन ईयर वॉर का टाइम पीरियड है वो 1756 से 1763 तक जो है चलती है, जिसमें वांडीवास जो है होता है 1760 में जो वांडीवास होता है ना वो हो जाता है। तो इसमें 1763 में ट्रीटी ऑफ पेरिस भी हो जाती है। तो एंग्लो फ्रेंच वॉर में सबसे पहले हम देखते हैं कि एक्जिला चैपल ये ट्रीटी हो जाती है, आ, जो ट्रीटी साइन होती है, और इसी में बैटल ऑफ थॉम्स जो है होती है ये 1748 में। सेकेंड वाले में जो है बैटल ऑफ अंबर 1749 में, और थर्ड वाले में जो है हो जाता है अपना ये बैटल ऑफ वांडीवास। तो ये जो बैटल्स हैं वो होते हैं यहाँ पे। और सिख वॉर जो है देखेंगे तो दो सिख वॉर जो है लड़े गए हैं। तो ये सिख वॉर में हम देखते हैं कि जैसे कि पहले सिख वॉर में लाहौर की ट्रीटी हुई थी और बहरवाल की हुई थी, और दूसरे वाले में रामनगर की ट्रीटी हुई थी, चिल्हन की हुई थी और गुजरात की ट्रीटी हुई थी। तो ये तीन ट्रीटीज हुई थी। तो इसमें याद करने का एक तरीका भी हो सकता है कि पहले सिख वॉर में लाहौर गए भैरव जी, और दूसरे में जो है राम जी चाचा चीलम पीने गुजरात गए। तो ये इसमें यदि हम देखें तो सिख वॉर जो है लाहौर जो हो रहा है, लाहौर 1846 में हो जाता है, फिर आगे इस ट्रीटी को मानते नहीं है तो भैरवाल वाली ट्रीटी हो जाती है। और दूसरे में जो है दूसरे सिख वॉर में हम देखते हैं कि ये रामनगर वाली हो जाती है ट्रीटी इनकी, और जो है चिलहम जो है बैटल ऑफ चिलहम हो जाता है, और बैटल ऑफ रामनगर हो जाता है, बैटल ऑफ गुजरात हो जाता है। सो 1849 तक जो है सब इसको कंक्लूड करते हैं। कोल अपराइजिंग के बारे में भी देख लें तो ये 1831 से 32 तक जो है देखने को मिलता है। और 1882 में जो है मद्रास फॉरेस्ट एक्ट आया था। पौधू देखें तो आंध्र प्रदेश में शिफ्टिंग कल्टीवेशन जो ये प्रैक्टिस करते थे, इसी के लिए जो है ये कोल अपराइजिंग हमें देखने को मिल रही थी।
तो इन सारी चीज़ों को जो है आप ध्यान रखेंगे। में एज ऑफ कॉन्सेंट एक्ट आया, बी एम मालाबारी के जो है एफर्ट से जो है ये एक्ट आया था और इंट्रोड्यूस किया गया था bill by sir Andrew Scobell January ninth 1891 को, और गवर्नर जनरल जनरल जो लैंसडाउन था ना उसने इसको सपोर्ट किया था। <clears throat> तो बी एम मालाबारी की मदद से जो है ये नेटिव जो age of consent act 1891 जो है ये आया था, जिसमें ये लोग 12 साल से नीचे की लड़कियों की मैरिज को जो है ये फॉरवर्ड किया था। दूसरी चीज़ की नेटिव मैरिज एक्ट जो है 1872 को पास हुआ था और इसमें केशव चंद्र सेन जो है आ, इनका रोल जो है था, जिसमें ये लोग चाइल्ड मैरिज को रोक रहे थे। As per the native marriage act 1872 marriage जो बिलो गर्ल 14 है और बॉयज़ का 18 साल से कम शादी नहीं कर सकते, ये नेटिव मैरिज एक्ट में कहा गया। शारदा एक्ट जो है ये 1929 में आ, सर आ, ये हरविलास शारदा द्वारा जो है लाया गया, जिसमें बॉयज़ की एज 18 और गर्ल्स की एज 14 ईयर जो है ये रखी गई फॉर द मैरिज. 1781 में एक अमेंडिंग एक्ट जो है 1781 में आया था, जिसको एक्ट ऑफ सेटलमेंट भी कहा जाता था, और ये एक्ट जो है 1773 के जो रेगुलेटिंग एक्ट था उसमें कुछ डिफेक्ट्स थे जिनको जो है सही करने के लिए ये एक्ट हमने लेकर आया था। तो ये क्या था कि ये जो रिलेशंस थे सुप्रीम कोर्ट का गवर्नर जनरल इन काउंसिल से, आ, उनके रिलेशंस को की एक बाउंड्री बनाने के लिए ये एक्ट जो है आया था। उनमें जो है सेपरेशन ऑफ पावर्स के लिए ये दो आ, ये जो 1781 का एक्ट है वो आया था, जिसको हम एक्ट ऑफ सेटलमेंट भी कहते हैं या फिर डिक्लेरेटरी एक्ट भी कहते हैं 1781 का। दूसरी चीज की जमींदार्स और जोतेदार्स में क्या डिफरेंस होता है। जो जमींदार्स होते थे वो अर्बन एरियाज में रहते थे और जोतेदार जो होते थे वो विलेजेस में रहते थे। इस बात का जो है आप ध्यान रखेंगे।
जो स्पीकर का डिसीजन होता है कि ये मनी बिल है या नहीं है, जब हम देखते हैं कि जब बिल जो है पास होता है दोनों हाउसेस से जो एक बिल होता है तो उस पर डिसीजन जो होता है कि ये मनी बिल है या नहीं है वो स्पीकर का होता है। और स्पीकर के इस डिसीजन को जो है जुडिशियल रिव्यू के अंडर में रखा गया है, इस बात को ध्यान रखेंगे। जैसे आधार बिल में जो है जुडिशियल रिव्यू हुआ था। और डिलिमिटेशन कमीशन जो है can not be challenged in a court of law. Court of law में जो है इसको डिलिमिटेशन कमीशन को चैलेंज नहीं किया जा सकता है। दूसरी चीज की इसके ऑर्डर्स जो है डिलिमिटेशन कमीशन के, ये लोकसभा या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में जो है इसको मॉडिफिकेशन नहीं किया जा सकता है। इसके ऑर्डर्स को जो है मॉडिफिकेशन जो है नहीं किया जा सकता है लोकसभा में या फिर जो है ये लेजिस्लेटिव असेंबली में।
कुछ कमेटीज के चेयरमैन जो है खुद स्पीकर जो लोकसभा के हैं वो होते हैं। तो इसमें तीन कमेटीज हैं जिनके जो है चेयरमैन जो है ये स्पीकर खुद होते हैं और सारी कमेटीज में जो है नॉमिनेशन या फिर जो है इनको इलेक्ट करते हैं स्पीकर ही। स्पीकर ही जो है इनको नॉमिनेट करते हैं और सारी कमेटीज के किसी भी मेंबर को ये जो है बना देंगे। तो इसमें कहाँ कहाँ पे चेयरमैन जो है स्पीकर होते हैं तो वो देखें तो बिजनेस एडवाइजरी कमेटी है, रूल्स कमेटी है और जनरल पर्पज कमेटी है। इन तीन कमेटीज को जो है स्पीकर चेयर करते हैं। काउंसिल जो होती है ये देखते हैं कि इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट में जो है ये पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। आ, जो काउंसिल होती है लेजिस्लेटिव काउंसिल वो जो है प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करती है। दूसरी चीज ये कि आर्टिकल 371 ई जो है वो जो कॉन्स्टिट्यूशन का है वो आंध्र प्रदेश के जो है रिस्पेक्ट में स्पेशल प्रोविजन इसमें होते हैं। कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं हमें कि 371 बी और 371 डी ये किसके लिए जो है स्पेशल प्रोविजन किन स्टेट्स के लिए जो है दिए गए हैं। थर्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से जो है सिक्किम को एक फुल फ्लेज स्टेट बनाया गया था, इंडियन यूनियन का जो है एक फुल फ्लेज स्टेट जो है थर्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से सिक्किम को जो है बनाया गया था। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन जो है याद रखेंगे। यहाँ हम देखें तो ईवीएम जो है, ईवीएम जो इस्तेमाल होता है आ, वो हम देखें तो इसमें मैक्सिमम 2000 वोट्स को जो है यहाँ मैक्सिमम वोट्स जो है स्टोर किए जा सकते हैं। यहाँ एक ईवीएम मशीन में 2000 वोट्स जो है डाले जा सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि जो एडमिनिस्ट्रेटर्स होते हैं यूनियन टेरिटरीज के, वो प्रेसिडेंट के एजेंट होते हैं और ये जो है हेड ऑफ स्टेट नहीं होते हैं। जैसे गवर्नर जो होता है वो हेड ऑफ स्टेट होता है, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटर जो होता है वो हेड ऑफ स्टेट नहीं होता है और ये दोनों की जो है सेम पावर्स नहीं होती हैं। तो एडमिनिस्ट्रेटर जो होता है एक एजेंट की तरह होता है प्रेसिडेंट का और हेड ऑफ स्टेट नहीं होता है जैसे गवर्नर होते हैं। और ईवीएम में 2000 तक वोट्स जो है स्टोर किए जा सकते हैं। पार्लियामेंट जो है वो लॉज बना सकता है तीनों लिस्ट पे, कहाँ पे? तो यूनियन टेरिटरीज में, और इसमें पुडुचेरी और दिल्ली यहाँ के लिए भी लॉज जो स्टेट लिस्ट है, कॉन्करेंट लिस्ट है और यूनियन लिस्ट है, तीनों पे लॉज बना सकते हैं पार्लियामेंट। आ, पहले क्या था कि जो एनएचआरसी होता था उसका चेयरमैन सिर्फ और सिर्फ जो रिटायर्ड चीफ जस्टिस होते थे या फिर सिटिंग चीफ जस्टिस हैं वही बन सकते थे इसके आ, जो है चेयरपर्सन, जो एनएचआरसी था उसका। लेकिन इसमें जो है बदलाव हुआ 2019 में। अभी क्या है कि कोई सिटिंग रिटायर्ड जज है, सिटिंग हो या फिर जो है कोई रिटायर्ड जज हो, ये जो है एनएचआरसी का चेयरमैन बन सकता है। ये चीजें जो है हमें ध्यान रखना होगा।